हर हर महादेव, Shree Shivay नमस्तुभ्यम। 9 जुलाई शुक्रवार के दिन भड़लिया नवमी हो रही है, साथ ही गुप्त नवरात्रियाँ भी चल रही हैं। ऐसे में नवमी तिथि विशेष मानी जाती है माता रानी के पूजन के, और साथ ही भड़लिया नवमी तो अबूझ मुहूर्त के रूप में जानी ही जाती है। इस दिन किसी शुभ कार्य को करने के लिए किसी विशेष मुहूर्त को देखने की आवश्यकता नहीं पड़ती। ऐसे में अगर जीवन की आप समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए एक विशेष कार्य करना चाहते हैं, जो कि शिव पुराण और बालखंड, रामायण के बालखंड में भी इसका वर्णन मिलता है, गुरुदेव बताते हैं। ऐसे में आप सभी को आवश्यक रूप से पूर्ण रूप से स्वच्छ होकर, आप जानते ही हैं अगर आप शिव भक्त हैं तो रोज की भांति भगवान शिव की पूजन करते होंगे, तो ठीक उसी विधान से पूजन करना है। उसके पश्चात आप सभी को एक नाड़ा, मौली या लच्छा, जिसे अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग क्षेत्रों में कहा जाता है, जिसे मौली कहा जाता है, हम सभी जान के जानते हैं, जिसे वस्त्र रूप में समर्पित किया जाता है, या आपने देखा होगा हम उसे हाथ में पहनते हैं। अब करना क्या है, ध्यान से सुनिए। आंवला वृक्ष आपके घर पर लगा हो या किसी अन्य स्थान पर लगा हो, वहाँ पर जाकर आप सभी को एक घी का दीपक लगाना है। ध्यान रखिए, साफ स्वच्छ घी हो। गौ का घी जो है, गाय के, गाय का घृत जो है सबसे उत्तम माना जाता है किसी भी पूजन में। ऐसे में संभव हो तो गाय के घी का एक दीपक आप सभी को भड़लिया नवमी के दिन, आंवले वृक्ष के दिन लगाना है, जहाँ पर आंवले का वृक्ष हो उसकी जड़ पर। उसके पश्चात जो है आपने देखा होगा उस धागे को लेकर आप सभी को पहले परिक्रमा लगा लेनी है। हमेशा आंवला वृक्ष हो या कोई भी इन वृक्ष हो, इन पर सात परिक्रमा लगाई जाती है, तो आप भी सात परिक्रमा लगा लीजिए। उसके पश्चात जो है आप पहले आपको ये इस धागे को लेकर जो है सात परिक्रमा लगानी है। उसके पश्चात जो है एक धागे का टुकड़ा और निकाल लेना है और उसकी टहनी पर, अर्थात आंवले के वृक्ष की टहनी पर बांध देना है नवमी तिथि के दिन। उस धागे को वहीं छोड़ के आ जाइए दसवीं तिथि के दिन। दोबारा जाकर उस धागे को लेकर वापस घर पर आ जाइए और अपने हाथ में धारण कर लीजिए या अपने परिवार के प्रत्येक सदस्य के हाथ में धारण करवा दीजिए, या हो सकता है आप किसी इंटरव्यू इत्यादि के लिए जा रहे हैं तो उसे रख दीजिए, उस दिन धारण कर सकते हैं। कार्य में सफलता मिलनी निश्चित है। व्यापार रुका हुआ हो, धन संपदा की कमी हो या कोई भी कार्य जीवन में इस तरह से न बन रहा हो तो कल नवमी के दिन यह उपाय कर कर देखिएगा, जीवन में समस्त कार्य बनते चले जाएंगे। इसके साथ ही निरंतर मुख से इस मंत्र का जाप करना ना भूले। वह मंत्र है Shree Shivay नमस्तुभ्यम। भगवान आपकी मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। जय माता दी, राधे राधे।